Hello guys, welcome back to my channel dear mom bags. Guys, मैं आपके लिए आज बिल्कुल नई ट्रिक से बैग बनाने की वीडियो लेकर आई हूँ। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं 9.5 इंचेस चौड़ाई और 19 इंचेस लंबाई इस शीट की है। मैंने शीट तैयार कर ली है, जो भी एक्स्ट्रा है उसको काट देंगे और यहाँ कंप्लीट 19 इंचेस हम रख लेंगे। इसके बाद हम इसको डबल फोल्ड करेंगे और कट कर लेंगे। तो डबल फोल्ड करके हमने कट कर लिया है इसको और इस प्रकार से ये आ जाएगा। इसके बाद हमने दो जिप ले लेनी है ट्वेल्व इंचेस की, थोड़ी एक्स्ट्रा लेनी है और दो भागों में डिवाइड करना है और इस प्रकार से रखना है सीधे पे उल्टा और दोनों साइड को इस प्रकार से हमें सिल करके जोड़ लेना है। उसके बाद इस तरीके से पलटते हुए इसमें हमने टॉप स्टिच कर लेना है और ध्यान रहे बैक साइड से भी सिलाई कर लेना है ताकि जिप अच्छे से जम जाए। उसके बाद हमने एक लॉक डाल लेना है, चाहे तो आप डबल भी डाल सकते हैं लॉक। और दूसरी साइड में भी हम दूसरे भाग डबल दो भागों में करेंगे और इस प्रकार से रखेंगे, सिलाई करेंगे जिप में, सीधे पे उल्टा रख के टॉप स्टिच करेंगे, बैक साइड स्टिच करेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं बैक साइड स्टिच करना है और टॉप स्टिच करना है, ठीक है। तो बैक साइड भी स्टिच कर लेना है, टॉप स्टिच भी कर लेना है। मैंने कर लिया है, यहाँ पर आप देख रहे हैं। तो दोनों स्टिच कर ली है मैंने और ये इस प्रकार से आ जाएगा। एक्स्ट्रा को हम कट कर देंगे, जो भी एक्स्ट्रा होगा उसको कट कर देंगे। इसके बाद हमने क्या करना है, तीन इंच पर टिक करना है, दोनों साइड में तीन तीन इंच पर टिक करना है हमें और टिक करने के बाद इसको कट कर लेना है। यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने तीन इंच पर टिक कर लिया है। आप चाहें तो इसको साढ़े तीन इंच भी कर सकते हैं। पहले कि हम वीडियो में आगे जाएं गाइज, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आसान तरीके से बैग बनाना चाहते हैं या रीयूज़ ओल्ड क्लोथ्स को करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिल जाएं, क्योंकि मैं आपके लिए आसान से आसान बैग बनाने की वीडियोस अपने चैनल पर अपलोड करती हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख रहे हैं इस प्रकार से आ जाएगा, लेकिन अभी हमें नहीं जोड़ना है। इससे पहले हमें इसमें एक रनर ऐड करना है। इस प्रकार से मैंने रनर ऐड कर लिया है और जो कटिंग किया है इस तरीके से हम इसको फोल्ड करेंगे और किनारे में बीच में रखेंगे और इस तरीके से सिलाई कर लेंगे। चाहे तो सिंगल भी सिल लें, बाद में हम दूसरी सीट को सिल लें तो ऐसे भी सिल सकते हैं। उसके बाद एक स्ट्रैप ले लेना है फोर्टीन इंचेस का और इसको डबल फोल्ड करना है और इस प्रकार से रख लेना है अंदर साइड को इस तरीके से, ठीक है। और किनारे किनारे हमें सिलाई कर लेनी है। मैंने सिलाई कर ली है, ठीक है। तो ये स्ट्रैप इस प्रकार से आ जाएगी, लेकिन हमें क्या करना है, जो भी एक्स्ट्रा है इसको पहले कट कर लेना है, दोनों साइड से या तीनों साइड से जो भी एक्स्ट्रा फिनिशिंग कर लेना है। उसके बाद 2.5 इंचेस की एक पट्टी ले लेनी है और इस प्रकार से हमने इसको फोल्ड करते हुए बैक साइड में इस तरीके से रखना है और सिलाई करना है। सीधी सीधी सिलाई है गाइस, दिखाने की कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। इस प्रकार से फोल्ड करते हुए मैंने सिल लिया है और फिनिशिंग के साथ इसको सिलना है ताकि ये सुंदर दिखाई दे। तो यहाँ पर मैंने बैक साइड में इसको फोल्ड करने के लिए सिलाई किया था।
तो इस प्रकार से जो फोल्ड किया था हमने, इस प्रकार से आ जाएगा। फिनिशिंग के साथ ये पाइपिंग तैयार हो जाएगी। इस तरीके से फोल्ड करते चले जाएंगे और ये खुद से अपनी जगह दे देगा पाइपिंग और ये कपड़ा, और ये इस तरीके से पाइपिंग पूरी तैयार हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ ये पाइपिंग लग गई है। उसके बाद जो हमने ये स्ट्रैप इस साइड को सिला था, अब इस तरीके इस तरफ को पलटते हुए छोटी-छोटी सिलाई कर देनी है और ये एक साइड को फिर आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आप देख रहे हैं अंदर साइड में पॉकेट आ गई। इसमें चाहे तो हम पैसे भी रख सकते हैं और बच्चों के लिए पेन पेंसिल कुछ भी रख सकते हैं। तो गाइज़, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, आसान तरीके से बैग बनाना चाहते हैं या रीयूज़ ओल्ड कोर्स को करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। मैं आपके लिए आसान से आसान बैग बनाने की वीडियोस अपने चैनल पर अपलोड करती हूँ। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं अंदर साइड में पॉकेट बन गई और बहुत ही ईजीली बन गई, कोई झंझट नहीं हुआ। पैसे रख सकते हैं, पेन पेंसिल रख सकते हैं, कलर्स रख सकते हैं और बाज़ार के लिए भी जा सकते हैं, पैसे रख करके इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये किट बैग, pouch Bag हमारे रेडी हो गया है। और गाइस, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है, बहुत ही इजी बैग बनाया है मैंने, तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें और कमेंट करें ताकि मुझे और भी हौसला मिले। तो गाइस, मैंने आपके लिए आई बटन में वीडियो शेयर कर दी है, साथ ही एंड स्क्रीन में भी वीडियो शेयर कर दी है। यहाँ से भी क्लिक करके आप मेरे चैनल की और भी वीडियोस देख सकते हैं। तो गाइस, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, आसान से आसान वीडियो के साथ। तब तक के लिए okay bye, thanks for watching, bye bye bye.